स्ट्रेट लाइन्स को सेकेंड पार्ट हो, फास्ट पार्ट को लिंक माथी फ्लाश पाहिरेको ओला, नात्रबने तलो डिस्क्रिप्सटन मा बेंचा लाव एक्वेशन हेरों find the equation of a straight line which makes an intercept of minus 4 on the x-axis and perpendicular to the line 3x plus 5y minus 1 येश्टो योड़ा line को equation निकाला रहे ज़स्टे x-axis मा minus 4 intercept बनो चरे पने पच्छी x intercept जुन चाई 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 minus 4 और इत्यस पच्छी 3x plus 5y minus 1 मन्ने line संगा चाई perpendicular चरे अब एसको drawing बनों येवने कोस्टो दिखें चावला था यानेरा graph बना रहे रहे अब यू line चाई यानेरा एसरी पास बएरेको चा और यू line चाई परपेंडिकुलर हुने और को योड़ा line चा यो red color को line चाई यो perpendicular हुने line जसको equation चाई 3x plus 5y minus 1 equals to 0 चा 3x plus 5y minus 1 equals to 0 यो चाई रातो line को equation बहाँ अब यानेरा चाई निकालनों परने यो blue color को line चाई येसको equation चाई वाटो अब यहान यहार ना सक्षों येसले minus 4y intercept बनों चाई येक्स एक्सिस मां बचे यहां देखे यहां समागो distance बने को चाई यो minus 4 0 बने पोईंट बड़ा पास पाई रेको चा ओगे ना यो पोईंट बने काई कियो होता बंदा खेरी x-axis मां परेको चा ते बर येसको लागी तो y coordinate 0 उनू परे minus 4 units उतापट्टी चा ते बार चाई यो minus 4 0 बड़ा चाई यो line पास पाई को चा ते बार चाई बाचे यहां यहां गीबन लिखायागाचा straight line makes an intercept of minus 4 on the x-axis so it passes through minus 4 0 and is perpendicular to 3x plus 5y minus 1 equals 2 0 ये सरी गीबन शुरू मां लिखाँ अब किये गरने बंदा खेरी आमिला जुन चाई यो line देखोचा नी ते यो line को equation देखोचा अब किये गरने बंदा खेरी एसको slope निकालनो slope निकालनी फार्मला तथाचा देचा minus coefficient of x upon coefficient of y coefficient of x बने यहां ना सक्षों 3 चा coefficient of y बने को 5 ते बार माइनस 3 upon 5 तेस्टो गरता खेरी एसको slope निसके अब एसको slope निसके बाची अरको line को slope निकालनो परे यह संगा perpendicular होने line चानी तिसको slope निकालनो परे हो अब डविटा line चारू यहदी perpendicular चाबने तिनेरको slope मॉल्टिप्लाइ गर दाखेरी चाई minus 1 आऊचा ते बार ym1 into ym2 equals to minus 1 होंचा एस बाड़ा चानी ym2 निकालना सक्षों ym2 निकालना लाको होनी तिसको लागी formula यूजगरनी formula निकालना यूजगरनी युजगरनी अब एती बेला yx1 नो y1 निकालना निकालना लाको होनी किनाकी y-4 0 बनने पोइंट बड़ा पास बाइरेको संद यो लाइन –0 बाड़ा पास बारेको चा ति बहुगरना यकशोन को बयालू बने को y1 को बलने को 0 नो पर slope बने को चाहीं यह निरे ym2 नो बड़ाखनी यह निरे ym नो परनी ym kट हमा चाहीं yam2 को बालू राखनी किनाकी ym2 बने को यह लाइन को स्लोप, अब एती गरी सेगे बची क्या गरनेता यह अरना सक्षों, y-0 equals to यम 5 अपन 3 यक्स, minus, minus 4 उन्छा यह minus, minus, plus हुन्छा, तेस पची यहां cross multiply गरने हो cross multiply गर दाखेरी चाई यानिरा पहिला y equals to 5 अपन 3, अनि यक्स, plus 4 यानिरा पहिला गरने हो, तेस पची यह 3 y संगा multiply गरने होना दाखेरी 3 y होन्छा, 3 y equals to 5 x plus 20 पहिला, लास्ट मा 5 x minus 3 y plus 20 equals to 0 चाई, अउनी पहिला, यह चाई यो लाइन को equation पहिला अब सेकेंड कोईशन यहां, टू नमर मा find the equation of a straight line passing through 3 1 and mix 45 degree with 3 x minus y plus 5 equals to 0, यह स्टो योड़ा straight line को equation निकाला रे, जुन्छा 3 1 मन्ने point बड़ा pass उन्छा अनी तेस पची यो लाइन संगा चाई, कती degree angle बनोच, 45 degree angle जस्ते कि यह योड़ा line सरे, यो line को equation सपोज 3 x minus y plus 5 equals to 0 सरे, यह संगा perpendicular ता है angle बनेको 45 degree अब यो blue color को line मनेको 3 x minus y plus 5 equals to 0 बनोच, यो red color को line जुन्छाई छाई छाई, यो चाई 3 1 मन्ने point बड़ा pass उन्दो रहाच red color को line चाई 3 1 बड़ा pass उन्दो रहाच, अनी तेस पचे यो blue color को line संगा चाई 45 degree angle बनोच, blue color को line को equation मनेको चाई 3 x minus y plus 5 equals to 0 अब को सरी गरने, फिगर ता बोजी होला यहाँ पनी अगिना को जस्ताई पहिला यो और को line जुन्छाई चाई चाई जसको equation आमने निकालना लाएको चाई तेसको लागी slope निकालना परे हो अब यहाँ, slope निकालने फार्मला आगी काई हो minus coefficient of x upon coefficient of y यहाँ coefficient of x बने आता 3 होंच किना कि x को अगाडी 3 चाई y को अगाडी चाई के चाई y को अगाडी चाई यहाँ minus 1 चाई राम्रसंगा यहाँ minus 1 अणी के पनी चाईना मतलाब भुवांच ते बार y को coefficient बने को यहाँ जिरा minus 1 minus 3 अपन minus 1 गरदा खेरी चाई लास मां 3 आउनने राय चाई यह लाइन को equation बने को 3 अब यहाँ अगिना आमिले सिधाई क्ये गरे हो मन्दा यहाँ बन्दा अगाडी को equation मा चाई आमिले सिधाई m1 into m2 equals to minus 1 गरे यहाँ परपेंडिकुलर भने चाई अई डुटा equation बिचको डुटा line बिचको एंगल निकालनो परे बने यो formula यूज़ गरने हो ते बार यो टैन ठीटा वाला formula यूज़ गरो टैन ठीटा equals to plus minus m1 m1 minus m2 upon 1 plus m1 m2 अब याँ याँ निरा यो एक्उट एंगल वहनत एक्उट एंगल भायको कारणले हामी plus sine चोज़ गरना सक्सों एक्उट एंगल भायको कारणले plus sine चोज़ गरो याँ निरा 1045 equals to एंगल ता देगाईशा m1 कोट हमा 3 राखो minus m2 upon 1 plus 3 m2 ने पहयो यह स्टो गर्दा खेरी 1045 को ब्यालू राखने 1045 को ब्यालू ता 1 बाई आले 1 इकोल्स टो यह ती आउने भो cross multiply गरने औनी subtract add के के गरना मेल चाता सप़ाई गरने ते स्टो गर्दा खेरी चाहीं लास्ट मां यम्टू को ब्यालू चाहीं 1 अपन 2 आउंदो रहाचा अब यम्टू को ब्यालू निस्के पचिता तो इक्वेशन अफ अधर लाइन जुन चाहीं चाहीं जसको इक्वेशन चाहीं आमले निकालनो पाटने हो तो सजीले संगा निकालना सक्षों अगी कई first question मां यूज गरेको formula यूज गरेरा यम्टू हमले पार्खर निकालेको अब यो formula मा यो यम्टू जाए को सरी आया तो यहां तो यम मात्रा उनुपर नियो जस्तो लाग्सा बने चाहीं यानिरा माईले यम्टू आप ही थापया वो यू यम्टू बने को चाहीं second line को slope पाको कारणने माईले यम्टू लिखे वो इसको ठामा यमाई लिखे बनी ठीकाईचा अब यानिरा प्यालू राखने यानिरा cross multiply करे वो त्यस्तो गरता खेरी 2y-2 equals to x-3 आयो त्यस्तो पाछी एज़ सप्ट्रक सपय गरे पाछी चाहीं last मा equation आयो x-2y-1 equals to 0 यो चाहीं equation of the line रायाच यो question ये चाहीं solve गरनी पहला सुरू माँता question बोजनो परे येसको figure पनोना जाननो परे figure कस्टो होंचा त्यो बोजनो परे अनि त्यस्तो पची ये equation ता खासे गारो चाहीं अब और कोई वड़ा थ्रीनमर्क equation है रो थ्रीनमर्क equation बढ़नी सवज लाईचा a, 3, 4, and c, minus 1, minus 6 are the two ends of a diagonal a, c, of a rhombus, a, b, c, d find the equation of diagonal, b, d यहां आमिलाई क्ये बन्याचा बन्दा खेरी येवडा rhombus देखोचा rhombus बन्यको square जास्ते होंचा तर एसको कुनेपनी angle 90 degree होंचा एसमा पनी square मा जास्ते ही चारे वड़ा साइड अरो बराबर होंचा तर कुनेपनी angle 90 degree होंचा पढ़िए टलाएचे आमि रोंबस बन्यकोणी राबंचा यहां मिलाई A को कोडिनेच देखोचा औनी C को कोडिनेच देखोचा अब AC लाए जोडनी होबने यहवडा tenía devientा होबने यहवडार डाइगनल होबन्चा अब याँ किगरने बान दाखेरी पइला C को equation निकालनी C को equation निखेप अचे C को equation निकालनी C को slope निकालनी C को slope निकाल्य पछे चाई हामी midpoint निकालना सक्था सपोच limited point चाहे D उरे, grading d बनने point चाने याँश्यच ⁉ d बनने point चाहे A को midpoint अब ते यह midpoint बड बड, BD पनी, यहाँ ली मिलेन, मिलेन, एक्षिन, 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 यानिरा YOH A B को A C को midpoint लाई E वोन, D ता पढ़े देखे यह निर सानी, ते बरा AC को midpoint लाइचाई E भनो जुन चाईचा यो midpoint लाइचाई E भनो अब जबा हमी midpoint formula युजगर रहा E निकाल छोनी तब यो BD येरो BD बन्ने line पनी E बाड़नाई पास उन्छा E बन्ने point लाइचाई पास उन्छा किना बन्दा खेरी यो डुटा diagonal चारू एक अरखाको चाई perpendicular बाड़नाई पनी 90 डिगरी पनी बनो दो रहाँचा और एक ले और कोलाई आधा पनी पार दो रहाँचा पनी दुबईको midpoint लाइचाई चाईचाई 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 च यहाँचाई चाईचाई चाईचाई चाईचाईचाई चाईचाईचाई चाईचाईचाईचाईचाईचाईचाईचाईचाईचाईचाईचाईचाईचाईचाईचाईचाईचाईचाईचाईचाईचाईचाईचाईचाईचाईचाईचाईचाईचाईचाईचाई मिटपोइंट टाम लिए लेट गराएचो नी AC एदी E बाड़ा पास हुन चापनी BD पनी E बाड़ा पास हुनू पर्यो अब सुरू गरों को सरी करनी सुरू मात ये सरी जिवन लिखनी अब AC को स्लोप निकालनी स्लोप निकालनी फार्मला बनेको Y2-Y1 उकल्स तु Y2-Y1 अपन X2-X1 ये स्टो गर दाखेड़ी स्लोप निसकिनच 5 अपन 2 स्लोप निसकियो अब AC को मिटपोइंट निकालनी AC को मिटपोइंट चाहियो AC को मिटपोइंट निकालनी फार्मला यादचा वला X1-1 प्लास X2 अपन 2 Y1-Y2 अपन 2 ये 3-1 अपन 2 उन्छा ये बनेको 3-1 बने 2 2 अपन 2 बने 1 तेस्ट एगार और को साइध मा पनी 4-6 अपन 2 उन्छा 4-6 बने था minus 2 minus 2 अपन 2 बनेको minus 1 ये सरी AC को मिटपोइंट पनी निसकियो AC को मिटपोइंट पनी निसकियो अब किये गरने ता हम लाइता चाहिने BD कोईको हवकोशन हो अब AC BD संहगा perpendicular संथ अगिन महीले बने सके perpendicular bisector होग भणे र तेबारा perpendicular होनू पर्या अबや यानिरा BD रा AC perpendicular भगो कारण ले हमि यो फॉस्ट कोइशन मा गरे को जस्टे तरीका बड़ा चाहिं, कि गरना सक्षों, BD को स्लोप निकालना सक्षों, BD को स्लोप बने को M2, M1 into M2 equals to minus 1 होंजा, यह बड़ा गर दा खेरी चाहिं, cross multiply पाचे, M2 बने को minus 2 अपन 5 आजा, हाई, यह बने को BD को स्लोप हो, अब BD को equation निकालने, BD को equation निकाल दा खेरी, formula अ अनि तेस पचे यहाँ पनी Y-Y1 equals to M2 X-X1 मा formula मा पहलू राखने हो, M2 बने को हमले माथी निकाली सक्षों, X1 लो Y1 मने को, ते AC को midpoint बड़ा निसके को, तेस बड़ा चाहिं, यह सरी पहलू राखने, पहलू राखी सके पचे चाहिं, या निरा add subtract के के गरना मेल चाहिं, य यहाँ Y-minus-minus उन्छा, तेमाने को plus Y आलियो, अनि तेस पचे यहाँ अपट्टी, minus 2 अपन 5 चा, minus 2 अपन 5, X-1 चा, 5 लाए मात्र, लेफ साइड मा पठाए दिने, multiply गर देना, अनि तेस पचे यहाँ minus 2 ले, बित्र multiply गर दाखेरी, minus 2 X plus 2 आयो, अनि तेस पचे यहाँ 3 equals to 0, यो चाईइ, अम्लाइचा यहाँ एको, एक्वेशन राएचा,